Hello and welcome to Unique Creators. So हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपको बता देता हूँ कि इंस्टाग्राम चैनल आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। So let's start. A B C working independently. A B C कोई तीन आदमी है जो अकेले अकेले काम कर रहे हैं और एक काम जो है वो ए आठ दिन में कर देगा, बी सोलह दिनों में और सी बारह दिनों में कर देगा। Okay, A alone work on Monday. A Monday को काम करता है, देन बी काम करता है ट्यूसडे को, फिर सी वेंसडे को। A alone again works on Thursday, फिर से ए थर्सडे को and so on, means B Friday को एंड सी सैटरडे को, फिर से ए संडे को एंड सो ऑन, ऐसे चलता जाएगा। अब यहाँ पे कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स दिया गया है। The work will be finished on Thursday, काम थर्सडे को ख़त्म होगा एंड जो काम है वो दस दिनों में ख़त्म होगा। दो स्टेटमेंट दिए हैं, देखते हैं कैसे होगा ये। सो, यहाँ पे मान लीजिए आठ दिनों में काम कर देता ए, मतलब वन बाई एट्थ पार्ट जो है काम का वो तो ये एक दिन में ही ख़त्म कर देता, ठीक है। एक दिन में कितना, one by eight part. B सोलह दिनों में ख़त्म करता तो वन बाई सिक्सटीन पार्ट एक दिन में ख़त्म करता है and C one by twelve part. LCM ले लेते हैं, एट सिक्सटीन एंड ट्वेल्व का फोर्टी एट आ जाएगा। ओके, आपको एलसीएम लेना आना चाहिए, सिंपल। लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है, मतलब कि वो लीस्ट नंबर जिस पे तीनों का मल्टीपल होगा पहली बार मैच करेगा। देन इसके अकॉर्डिंग हम एडजस्ट कर लेते हैं हम ए को, ये फोर्टी एट डिनोमिनेटर तीनों का ले लेंगे। ओके, यहाँ पे जो है सो ए आ जाएगा six by forty eight, B three by forty eight and C का काम जो होगा फोर बाई फोर्टी एट एक दिन में कर देगा। लेट्स से कि फोर्टी एट यूनिट्स ऑफ वर्क था, या फिर आप इसे ऐसे भी ना मानो, सिंपली आप ये ऐड करना चालू करो और जब forty eight by forty eight हो जाए मीन्स काम कंप्लीट हो गया, राइट। सो फोर्टी एट बाई फोर्टी एट नीचे से तो मतलब ही नहीं है, सेम है, तो ऊपर के हम प्लस करेंगे six plus three plus four and then plus six plus three plus four plus six plus three plus four ऐसे करते जाएंगे एंड हमारा जब फोर्टी एट आएगा बस वहीं पे बता देंगे काम खत्म हो गया। Okay, so six plus three plus four, six plus three nine होगा, नाइन प्लस थ्री फोर्टीन हो, नाइन प्लस थ्री थर्टीन होगा। Okay, then again six plus three plus four आप करोगे, थर्टीन प्लस थ्री ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। देन सेम अगेन करोगे आप six plus three plus four thirty nine हो जाएगा, राइट। सो नाइन डेज हो गए अब तक थर्टी नाइन तक पहुंचने में। ओके, देन थर्टी नाइन से आगे बढ़ोगे तो प्लस सिक्स फोर्टी फाइव हो जाएगा। टेंथ डे पे फोर्टी फाइव यूनिट्स ऑफ वर्क हो गया, फोर्टी फाइव तक पहुंच गए हम। Okay, and then plus three होगा, मीन्स एलेवेंथ डे पे काम खत्म होगा, forty eight by forty eight one हमें मिल जाएगा। ओके, एलेवेंथ डे पे फोर्टी एट बाई फोर्टी एट हो गया, मीन्स काम हो गया ख़त्म। तो काम किसने ख़त्म किया यहाँ पे? बी जो है एलेवेंथ डे पे काम ख़त्म कर रहा है और ग्यारह दिनों में काम ख़त्म हुआ है। लेट्स सी क्या आंसर होगा। एक तो ऑप्शन यहाँ दिया गया था कि ये कौन सा दूसरा लग गया, सॉरी।
सो एक तो दिया गया था कि the work will be finished in ten days, तो इलेवन डेज में काम हुआ है, तो दूसरा तो गलत हो गया। दूसरा पूछा है कि थर्सडे को ख़त्म होगा। अब कितने, यहाँ पे मंडे से काम चालू हुआ था, ओके, सो मंडे से संडे तक पहुँचने में सात दिन लगेंगे। उसके बाद मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, थर्सडे, चौथा दिन, मतलब ग्यारहवां दिन जो होगा वो थर्सडे ही होगा। सो येस, फर्स्ट करेक्ट है, correct answer is one only. So thanks for watching this video, like and subscribe this video in the case you liked it, and do subscribe my Instagram channel also if you like that also. Okay, thank you.